हेलो स्टूडेंट्स, हम लोग एक्सरसाइज 3.2 पे हैं और क्वेश्चन नंबर है वन। क्या कह रहा है, if f x equal to में एक्स स्क्वायर माइनस का three x plus four, then find the value of x satisfying the equation f x equal to में f two x plus one. तो यहाँ एफ एक्स का वैल्यू दिया है x square minus three x plus one और हमें एक्स का वैल्यू निकालना है जो इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करे। तो हमारे पास यहाँ इक्वेशन क्या दिया है जी, तो हमारे पास यहाँ इक्वेशन है एफ एक्स इक्वल टू में f two x plus one. चलिए तो हम लोग इसको रख के सिंप्लीफाई करते हैं। एफ एक्स का वैल्यू यहाँ पे x square minus three x plus four equal to में f two x plus one का वैल्यू कैसे निकालेंगे, तो बस फंक्शन में एक्स के जगह में टू एक्स प्लस वन रख देना होगा, यानी हो जाएगा टू एक्स प्लस वन का whole square minus three into में टू एक्स प्लस वन और फिर यहाँ प्लस का फोर है। देखा ना, हमने इसी फंक्शन में x के जगह टू एक्स प्लस वन रख दिया तो f two x plus one का वैल्यू आ गया। अब हम लोग सिंप्लीफाई करते हैं इसे, x square minus three x और प्लस फोर ये है, आप इसे काट दो पहले ही। यहाँ पे ए प्लस बी का होल स्क्वायर लगा होगा तो टू एक्स का स्क्वायर प्लस टू इंटू में टू एक्स और इंटू में वन और प्लस वन का स्क्वायर, यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस का सिक्स एक्स और माइनस का थ्री हो जाएगा। एक्स स्क्वायर माइनस का थ्री एक्स इक्वल टू में यहाँ देखिए फोर एक्स स्क्वायर प्लस का फोर एक्स प्लस का वन और माइनस का सिक्स एक्स माइनस थ्री, तो एक्स स्क्वायर माइनस का थ्री एक्स इक्वल टू में क्या हो जाएगा, फोर एक्स स्क्वायर माइनस का टू एक्स, यहाँ से ये सब्ट्रैक्ट कर लेंगे और वन में से थ्री गया, यहाँ माइनस का टू, समझ गया। अब चलिए इसको हम लोग एक तरफ करते हैं, x square minus three x minus का फोर एक्स स्क्वायर प्लस का टू एक्स प्लस का टू इक्वल टू में जीरो, ठीक है। अब इसके बाद देखिए यहाँ सब्ट्रैक्ट होगा तो माइनस का थ्री एक्स स्क्वायर माइनस का एक्स और प्लस का टू आ जाएगा। आप इसमें माइनस वन से मल्टीप्लाई करोगे तो यहाँ थ्री एक्स स्क्वायर प्लस का एक्स माइनस का टू हो जाएगा। अब इसका हम लोग यहाँ पर फैक्टर करने वाले हैं, तो देखो इसमें इसे मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस का सिक्स एक्स स्क्वायर होगा, तो इसको आपको दो पार्ट में करना होगा ना, थ्री एक्स स्क्वायर प्लस का हम लोग यहाँ पे क्या कर लेते हैं थ्री एक्स और माइनस का टू एक्स माइनस टू, समझ गए। यहाँ सब्ट्रैक्ट करेंगे तो एक्स और इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो इन दोनों के प्रोडक्ट के इक्वल आ जाएगा। यहाँ पे थ्री एक्स कॉमन है तो यहाँ पर आपका एक्स बचेगा और यहाँ पे प्लस का वन, यहाँ माइनस का टू कॉमन है तो यहाँ पे एक्स और यहाँ प्लस का वन, दोनों ब्रैकेट में सेम आ गया। एक्स प्लस वन को कॉमन कर लेंगे तो यहाँ पे थ्री एक्स माइनस टू बच जाएगा। यहाँ पे अलग अलग करोगे तो x plus one equal to में जीरो और three x minus two equal to में जीरो, तो यहाँ से एक्स का वैल्यू आपका माइनस का वन मिल जाएगा और यहाँ थ्री एक्स इक्वल टू में टू होगा, यानी एक्स का वैल्यू टू बाई थ्री। तो यहाँ एक्स के दो वैल्यू आ गए, एक माइनस वन आ गया और एक टू बाई थ्री आ गया, समझ गए। चलिए क्वेश्चन नंबर।